उदैपूर का नाम परियाटक स्थल के साथ साथ सिंदू गाटी सब्यता के समकालिन 5000 वर्ष पुरानी आयड सब्यता की वज़े से भी जाना जाता है यह सब्यता आयड नदी के किनारे पर विक्सित होकर फली फुली प्राचीन समय में आयड या आहर को अगटपूर, आठपूर, आनंदपूर, गंगोदभाव तेर्थ जैसे कई नामों से जाना जाता था इसी आयड नदी के पास आयड सब्यता के मुख्य टिले के पास गंगोदभाव कुंड परीसर स्थित है उदैपूर रेलवे स्टेशन से यहां की दूरी लगबग 5 किलो मीटर है गंगोदभाव कुंड के क्षेत्र को गंगु कुंड के नाम से अधिक जाना जाता है यहां कुंड एक पवित्र तेर्थ स्थल के रूप में विख्यात है और ऐसी मान्यता है कि इस कुंड से पवित्र गंगा नदी की एक धारा का उद्वव होता है इसी वज़े से गंगु कुंड के जल को गंगा नदी के जल के समान पवित्र माना जाता है और इस जल को कई धार्मेक और पवित्र कारियों के लिए इस्तिमाल किया जाता है शिव महत्सौ समीती द्वारा प्रतिवर्ष गंगुकुंड से उबेश्वर महादेव के मंदिर तक 21 किलोमेटर लंबी कावड यातर निकाली जाती है गंगुकुंड परिसर में मेवाड राजपरिवार की छत्रियां बनी हुई है जिसमें महाराणा अमर सिंग एवं उनके बाद के सभी महाराणाओं की छत्रियां शामिल है यह स्थान मेवाड के राजपरिवार के सद्दश्यों के दाहा संसकार के स्थली रहा है महाराणा प्रताप के पस्चात उदैपुर के महाराणाओं का अंतेश्ट संसकार इसे इस्थान पर हुआ है पहले गंगु कुंड एवं राजपरिवार के छत्रियां एक ही परिसर में बनी हुई थी लेकिन अब ही ने दिवार बना कर अलग कर दिया गया है राजपरिवार के सदश्यों की छत्रियां वाले स्थल को महासतिया के नाम से जाना जाता है और इसमें जाने के लिए अब अलग से द्वार बना हुआ है अभी भी गंगु कुंड परिसर में कई छत्रियां मौजुद हैं जिन में मेवार के सामन तो एवम उनकी पत्नियों की छत्रियां प्रमुख है गंगु कुंड आयताकार अकरती में बना हुआ है और काफी बड़ा कुंड है जिसमें परियाप्त मात्रा में पानी भरा रहता है कुंड में नीचे उतरने के लिए तीन तरफ सीडियां बनी हुई है कुंड के बीच में एक छत्री नुमा अकरती बनी हुई है जिसमें शिवलिंग स्थापित है कुंड में चारों तरफ प्रचूर मात्रा में मचलियां तैरती दिख जाती है गंगू कुंड के निकट ही दक्षिन दिशा में नीचली भूमी पर एक परकोटे युग परिसर में शिव मंदिर समू बना हुआ है इस परिसर में गणेश जी, हनुमान जी के मंदिरों के साथ साथ कई छोटे मंदिर बने हुए हैं जिनमें कुछ में शिवलिंग मौजूद है मुख्य शिव मंदिर को नो सो पचासवी शताबदी में मेवाड के गुहिल वन्शी रावल अलट ने बनवाया था यह शिव मंदिर शिखर गर्व ग्रय एवं स्थम्ब युक्त सभा मंदप से युक्त था वर्ष 2019 में मरमत के अभाव में मंदिर का शिखर एवं घर्व ग्रय का उपरी हिस्सा ढह गया सभा मंदप सुरक्षित है जिसमें पिछले एक हजार वर्षियों से चत्रमुकी शिवलिंग विराजित है मंदिर के गर्व ग्रय की तीनों दिशाओं में तीन प्रधान ताकों में तीन मुर्तिया स्थापित थी जिन में पूर्व में हरीहर उत्तर में चामुंडा और दक्षिन में लकुलिष शामिल है यहां मंदिर दस्वी शताब्दी की शिल्प कला का एक बहत्रिन उधारण है मंदिर के निकटी ही एक प्राचिन कुंड बना हुआ है जो गंगु कुंड से काफी छोटा है मंदिर के सामने की दिवार की ताख में एक और शिल्लिंग विराजित है एवं दिवार में कई जगे कलात्मक मूर्टिया लगी हुई है मंदिर का कई बार पुनर निर्माण एवं जिवनो धार होने से इसमें कई परिवर्दन आसानी से दिखाई देते हैं जैसे इसकी पीट का दब जाना सभा मंडब के स्तंबो एवं बैटकियों के आकारों में विवित्ता आदी पीपली शिलालेक से पता चलता है कि दस्वी शताब्दी में गुहिल शाशक रावल अलट को मालवा के शाशक मुझा राजा की वज़े से जितोडगर छोड़ना बड़ा तब उन्होंने प्राचिन आयड में अपनी नई राज़ानी स्तापित की अलट ने यहाँ पर इस शुमंदिर के साथ साथ अन्य कई मंदिरों का निर्मान करवाया था साथ ही रावल अलट ने प्रतिहार वन्ष के राज़ा देव पाल को पराजित कर मेवाड को प्रतिहारों के समकक्ष खड़ा कर दिया भर्ट भर्ट अभिलेक से यह पता चलता है कि ततकालिन गुहिल वन्षी शाशक एवं उनके सामनतों में धार्मिक सहंशिलता, उदारता एवं सहिश्णता की भावना थी जिसका अनुमान यहां के संयुक्त प्रतिमाओं को देखकर बड़ी ही आसानी से लगाया जा सकता है गंगुकुन परिसर के पास में ही मेरा मंदिर मौझूद है जो एक उची जगती यानि उचे चबूते पर बना हुआ है जिस पर जटिल नकाशी युक्त मुर्तिया वनी हुई है यहां मंदिर भी गंगुकुन के शियु मंदिर समूग के समकालीन है गंगुकुन परिसर एतिहासिक होने के साथ साथ बहुत आकरशक परियटक स्तल है यहां पर कई फिल्मों की शूटिंग भी हो चुकी है जिन में जहानवी कपूर द्वारा अभिनित धड़क प्रमुक है जब भी आपको उदैपुर गुमने का मौका मिले तो आपको गंगुकुन परिसर में जाकर अपनी विरासत को करीब से अवश्य देखना चाहिए जब भी आपको प्रमुक करीब से अवश्य देखना चाहिए